नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Rajasthan Job Alert में। साथियों, लंबे समय से मांग चल रही थी, कई कमेंट्स आ रहे थे कि typing के लिए high court, Rajasthan high court LDC की typing और efficiency के लिए जो इंस्ट्रक्शंस आए हैं उनके रिगार्डिंग एक वीडियो बनाया जाए। मित्रों, आपकी इस मांग पर हमने एक वीडियो बनाया है और हम अब आपको बताएंगे कि कैसे typing test में आप अच्छे मार्क्स ला सकते हैं, efficiency में आप अच्छे मार्क्स लेकर आ सकते हैं। फ्रेंड्स, और हम कैसे बताएंगे कि मैंने खुद ने 98.5 मार्क्स हासिल किए। जी हाँ दोस्तों, मैंने भी LDC में मार्क्स लाया हूँ, 98 मार्क्स। देखिए, जब हम बात करें, हम ये नोटिफिकेशन में ही सेक्शन बी में यहाँ पर टाइपराइटिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर के बारे में जो कहा है Rajasthan High Court ने, यहाँ दो पेपर कन-, आ, इन्होंने कंडक्ट करवाएंगे। ये पेपर वन speed टेस्ट के लिए। फ्रेंड्स, यहाँ पर पहले तक अब होता था कि एक ही विषय में, आ, या तो आप हिंदी में typing करना चाहें तो आप हिंदी में typing कर सकते थे। अब इन्होंने थोड़ी सी तब्दीली यहाँ पर की है। हिंदी और अंग्रेजी आप को दोनों ही भाषाओं में आपको typing करनी होगी पाँच-पाँच मिनट के लिए। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं speed टेस्ट हिंदी के लिए यहाँ पर पाँच मिनट्स, जो कि मैक्सिमम मार्क्स हैं 25 marks. S C S T P H candidates के लिए यहाँ पर 20 मार्क्स और अदर कैंडिडेट्स के लिए मिनिमम जो पासिंग मार्क्स साढ़े बाईस मार्क्स। फ्रेंड्स, इंग्लिश में ऐसे ही typing है पाँच मिनट की, वही मैक्सिमम मार्क्स 25 हैं। एस सी एस टी के लिए आपको चाहिए 20 मार्क्स और अदर कैटेगरी में आपको चाहिए साढ़े बाईस मार्क्स। अब मैं यहाँ पर बात कर देता हूँ, यहाँ पर थोड़ा सा आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि ये typing के संबंध में जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर साढ़े बाईस मार्क्स जो आप बात हो रही है, तो यहाँ पर लगभग साढ़े आठ, आठ, सॉरी, आठ हज़ार की डिप्रेशन है। मतलब पूरे अंक प्राप्त करने के लिए आपकी typing speed 60 से प्लस होनी चाहिए, मतलब 60 वर्ड पर मिनट से ऊपर आपकी typing speed होनी चाहिए और पासिंग मार्क्स के लिए लगभग 25 वर्ड पर मिनट आपकी typing speed होनी चाहिए। आगे मैं बात करूं efficiency टेस्ट के लिए। फ्रेंड्स, efficiency टेस्ट यहाँ पर हिंदी में भाषा में होगा। यहाँ पर efficiency टेस्ट का ड्यूरेशन है 10 मिनट। जी हाँ, 10 मिनट पूरे 50 मार्क्स के लिए काफ़ी अच्छा रोल अदा करता है यहाँ पर efficiency टेस्ट। Efficiency टेस्ट में आपको, अगर आप S C S T candidate हैं तो आपको 20 मार्क्स चाहिए। फ्रेंड्स, आपको 20 मार्क्स चाहिए और वहीं जनरल कैंडिडेट को और अदर कैंडिडेट्स को साढ़े बाईस मार्क्स चाहिए। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता था, रिज़ल्ट high court LDC का आया था 18 मई 2022 को। लगभग दो महीने या तीन महीने के अंतराल में हम ये कह सकते हैं कि आपकी typing test जुलाई के लास्ट वीक और अगस्त के फर्स्ट वीक में हो सकती है। मित्रों, ये हाई कोर्ट है, यहाँ पर विलंब ज़्यादा नहीं होता, देरी ज़्यादा नहीं होगी, इसलिए आपकी typing speed को आप बनाए रखें, जितना हो सके उतना टाइप करें, क्योंकि ये हाई कोर्ट है, यहाँ पर देरी नहीं होती। पिछली बार आरएसएसबी में टाइम काफ़ी मिल गया था, आरएसएसबी की एलडीसी जो हुई थी 2018 वाली वैकेंसी थी, काफ़ी टाइम मिल गया था, तो लोगों ने अपनी typing speed को काफ़ी इंक्रीज़ कर लिया था, लेकिन यहाँ पर समय ज़्यादा नहीं है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास जुलाई लास्ट वीक और अगस्त फर्स्ट वीक में आपका ये एग्ज़ाम typing का कंडक्ट हो सकता है। मित्रों, मैं अब गति एवं दक्षता परीक्षा के आयोजन की विधि जो कि इनके नोटिफिकेशन में आया है, एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं, दो typing के लिए जो फॉन्ट यहाँ पर इस्तेमाल होने वाला है, typing के लिए जो फॉन्ट है वो यहाँ पर हिंदी में आपको कृति देव ज़ीरो वन ज़ीरो हिंदी के लिए, और कैलिब्री आपको इंग्लिश में देखने को मिल सकता है। फ्रेंड्स, मिनिमम speed जैसे मैंने आपसे थोड़ी देर पहले ही बात की कि 8000 की डिप्रेशन पर आवर चाहिए। यहाँ पर लिखा हुआ है data will have to feed in dual language English and Hindi. 8000 की डिप्रेशन, इसका मतलब आप समझ रहे हैं कि आपको पूरे अंक प्राप्त करने के लिए छियासठ पॉइंट छः वर्ड प्रति मिनट की आपको speed चाहिए और पासिंग मार्क्स के लिए छब्बीस पॉइंट छः वर्ड पर मिनट की आपको चाहिए। efficiency टेस्ट आपका वर्ड पर होगा, एम एस वर्ड पर, जो कि एक सॉफ्टवेयर होगा वहाँ पर जो आपको उपलब्ध होगा। वहाँ पर आपको पैराग्राफ मिलेंगे, पेज मिल सकते हैं, टेबल मिल सकते हैं और आपको वहाँ पर उनमें फॉर्मेटिंग करनी पड़ेगी। ये आप देख सकते हैं। Efficiency test में may be taken on word processing software. It shall conclude include formatting of text, paragraph, page and table using proper method and formatting of letters. Friends, आपको ये पता ही है कि लगभग पाँच गुना कैंडिडेट्स को यहाँ पर लिया गया है। पाँच गुना कैंडिडेट्स को यहाँ लिया गया है, एक वैकेंसी पे पाँच परसेंट। तो कम से कम in case of S C S T आपको पैंतालीस से चालीस परसेंट मार्क्स तो लेने ही होंगे। फ्रेंड्स, आप अच्छे से typing कीजिए। एक बात मैं कुछ typing tips आपको यहाँ देना चाहूँगा जो कि मैंने भी अपने पिछले एग्ज़ाम्स में मुझे काम आई है। एक जनरल सुटेबिलिटी ये हो कि आप जब typing के लिए जाने लगें तो थोड़ा सा एक बात आप ध्यान रखें कि typing के लिए आप जा रहे हैं तो अपने को एक चीज़ ये है कि एक हमारा एडमिट कार्ड हमारे साथ होना चाहिए। जो typing इंस्ट्रक्शंस की बात अब मैं आ रहा हूँ धीरे धीरे करके कि typing इंस्ट्रक्शन और procedure of for speed and efficiency test. एक आप नॉर्मली जैसे अब गर्मियों में हो सकता है, ये ज़्यादा बरसात का टाइम हो सकता है, तो आप ज़्यादा कुछ ना पहन के जाएं, केवल एक टी शर्ट और एक पजामा आप ले सकते हैं, कैरी कर सकते हैं।
तो आप अपने साथ एक एडमिट कार्ड रखेंगे, एडमिट कार्ड होना चाहिए आपके पास, इस पर एक रीसेंट पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपको ज़रूरत पड़ेगी। एक बात मैं आपको typing में यहाँ बता दूँ जो अक्सर नहीं बताते हैं और लोग बहुत ज़्यादा भ्रमित रहते हैं इसको लेकर, कि यहाँ पर एक बात बहुत जानने की है कि यहाँ पर आपको जो कीबोर्ड मिलेगा उस कीबोर्ड में एक बात आपको ध्यान रखने की है। मैं देखो जी सारी बातें तो नहीं करते हैं, एक बात ध्यान रखना है आपको, आपका कीबोर्ड चेक कर लेना है, आपको आपका मॉनिटर चेक कर लेना है, आपको आपका कंप्यूटर पेरिफेरल चेक कर लेना है। लास्ट टाइम मैंने दिया था एग्ज़ाम, मुझे पता है कि बच्चे काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे थे कैंडिडेट्स कि किसी का मॉनिटर काम नहीं कर रहा था, किसी का कीबोर्ड ख़राब था। तो एक बार आप पहले उसे चेक कर लें। चेक करने के बाद, क्योंकि हाई कोर्ट ने अपना जो नोटिफिकेशन निकाला है, उन्होंने इंस्ट्रक्शन दिए हैं, वहाँ उन्होंने साफ कर दिया है कि candidate shall check the computer peripheral such as keyboards, monitor etcetera. Friends, इसके बाद आपको पाँच मिनट का एक गैप मिलेगा, उसके बाद आपका टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। आप क्वेश्चंस को स्क्रॉल डाउन करके पैसेज ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं। Speed test shall be of ten minutes duration of those candidate who opted Hindi language. जो हिंदी लैंग्वेज वाले हैं सबको यहाँ पर पिछली बार दस मिनट का होता था, अब पाँच पाँच मिनट के आपको दो हिंदी इंग्लिश के देने होंगे। एक बात और हम बात कर लेते हैं, नेविगेशन कीज़ वहाँ काम नहीं करेंगी, स्पेल चेक भी यहाँ पर काम नहीं करेगा। एक बात और बता दूँ मित्रों, वहाँ पर बैक स्पेस भी काम नहीं करेगा। आपको कोई अदर की नहीं छेड़नी है, वरना आप मुसीबत में पड़ सकते हैं। आपको कोई भी की, एरो की, अपवर्ड की वगैरह आपको नहीं छेड़नी है, सिर्फ आपको जो काम है, जो typing है, सिर्फ उन्हीं कीज़ को छेड़ना है। यहाँ पर बस ये थोड़ी सी ध्यान रखने वाली, क्योंकि कई बार हम जल्दबाजी में गलती कर जाते हैं और फिर खामियाजा हमें भुगतना पड़ता है। इसके अलावा आपको ठीक से ऑटोमेटिकली अपने आप आपका कंप्यूटर काम करेगा। आप जैसे ही typing कर लेंगे ऑटोमेटिकली ये स्टॉप ऑटोमेटिकली कंप्लीशन कर देगा। हर स्टेप पे ये ऑटोमेटिकली काम करता रहेगा। तो फ्रेंड्स, ये दो कुछ बातें थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। मैंने भी एलडीसी का एग्ज़ाम पास किया है, 98 मार्क्स थे मेरे, और इन्हीं सब चीज़ों को आप फॉलो करके अच्छे मार्क्स आप ला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अपनी speed को इंक्रीज़ करते रहिए और typing करते रहिए। याद रखिए, ये Rajasthan High Court की वैकेंसी है, ज़्यादा टाइम नहीं लेगी, इसलिए आप अपनी speed को बनाए रखिए। हिंदी की typing के लिए आप कृतिदेव 010 फॉन्ट यूज़ कीजिए, इंग्लिश के लिए आप कैलिब्री यूज़ कीजिए। इसी तरह की जानकारी को जानने के लिए हमारे YouTube channel Rajasthan job alerts को Subscribe कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।